हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल @OnlineStudy में। दोस्तों आज हम बिहार एसएससी के टेस्ट सीरीज के ग्यारहवें नंबर का प्रैक्टिस करेंगे। तो चलिए दोस्तों आज का जो सेशन है स्टार्ट करते हैं। आज के जो सेशन का पहला क्वेश्चन है कि दो अक्टूबर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को, दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक वि-, सामुदायिक विकास कार्यक्रम लागू होने के पूर्व जो है 1948 में सर्वप्रथम किन दो जिलों में एक प्रायोगिक योजना जो है शुरू किया गया था? कि 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को सामुदायिक विकास कार्यक्रम लागू होने के पूर्व जो है 1948 में सर्वप्रथम जो दो जिलों में एक प्रायोगिक योजना शुरू किया गया था, उन दो जिलों के नाम बताएं। तो दोस्तों इटावा और गोरखपुर में जो है सर्वप्रथम जो है प्रायोगिक योजना जो है शुरू किया गया था 1948 ईस्वी में। तो आपका ऑप्शन ए जो है इटावा तथा गोरखपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि 2011 के अनुसार जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में जो है लिंगानुपात आपका कितना है? बिहार जन बिहार में जो है 2011 के अनुसार लिंगानुपात आपका दोस्तों 918 है, यानी कि 918, 918 यानी कि लिंगानुपात 1000 पुरुष पे 1000 पुरुष पे 918 क्या है, महिलाएं हैं। तो बिहार में जो जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में जो लिंगानुपात है वो दोस्तों आपका 918 जो है सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि संस्कृति और शिक्षा का जो मौलिक अधिकार है कौन सा आर्टिकल में आपका वर्णित है? कि संस्कृति और शिक्षा का जो मौलिक अधिकार है कौन से आर्टिकल में वर्णित है? तो दोस्तों आर्टिकल 29 और 30 में जो है मौलिक अधिकार जो है वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि कमला की, कमला की जो सहायक नदी है वो कौन कौन सी नदी है? तो दोस्तों कमला की सहायक नदी आपका सोनी भी है, ढोरी भी है और बलान भी है। तो उपयुक्त में से सभी जो है, उपयुक्त में से सभी जो है आपका कमला की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक सूखाग्रस्त क्षेत्र है? निम्नलिखित में से कौन सा एक सूखाग्रस्त क्षेत्र है? तो दोस्तों आपका जो रॉयल, रॉयल सीमा है वो आपका सूखाग्रस्त क्षेत्र है। रॉयल सीमा जो आपका सूखाग्रस्त क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि आर्थिक उदारीकरण का जनक जो है किसे कहा जाता है? आर्थिक उदारीकरण का जनक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आर्थिक उदारीकरण यानी कि आर्थिक इकोनॉमिक्स से संबंध है। तो दोस्तों आर्थिक उदारीकरण का जनक जो है डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है। तो आर्थिक उदारीकरण का जनक डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत जो हुआ था? कि भारत एवं पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ था किस योजना के तहत हुआ था? तो दोस्तों माउंटबेटन योजना के तहत जो है भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि अफीम जो पौधे है किस भाग से बनाई जाती है? अफीम पौधे जो है, अफीम पौधे जो है, अफीम पौधे के किस भाग से बनाई जाती है? तो अफीम पौधा जो है पौधे के फूल से बनाई जाती है। अफीम पौधा जो है फूल से बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भूकंप होने से क्या होता है? तो दोस्तों भूकंप होने से क्या होता है, आप लोग कौन सर गाँव में इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। तो दोस्तों भूकंप होने से क्या होता है, दरार फट हो जाती है। भूकंप आने से क्या होता है, दरार हो जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि दोस्त मोहम्मद खान के खिलाफ 1838 में हुई त्रिपक्षीय संधि पर किस किस ने हस्ताक्षर किए थे?
दोस्त मोहम्मद खान के खिलाफ 1838 में हुई त्रिपक्षीय संधि पर जो है किस किसने हस्ताक्षर किए थे? तो लॉर्ड ऑकलैंड ने किया थे, महाराणा रंजीत सिंह और शाह शुजा ने मोहम्मद दास मोहम्मद खान के खिलाफ जो 1838 में त्रिपक्षीय संधि पर किस किस ने हस्ताक्षर किए थे? लॉर्ड ऑकलैंड ने, महाराणा रंजीत सिंह ने और शाह शुजा ने हस्ताक्षर किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि मठ जो है चैत्य और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? आपका जो मठ है चैत्य और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो मठ जो है वो आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है। मठ किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि गौतम बुद्ध द्वारा, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना जो है कहाँ की गई थी? गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना जो है वैशाली में की गई थी। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना आपका वैशाली में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि मुद्रा का जो सापेक्ष गलत है वो क्या है? तो दोस्तों मुद्रा स्फीति को रोकता है। मुद्रा का सापेक्ष गलत है कि यह मुद्रा स्फीति को रोकता है। मुद्रा के सापेक्ष गलत है यह मुद्रा स्फीति को रोकता है, जबकि यह क्रय शक्ति की बिक्री है यह साख सृजन करता है। तो आपका ऑप्शन है कि मुद्रा के सापेक्ष जो गलत है वो मुद्रा स्फीति को क्या करता है। क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि एलिसा परीक्षण जो एलिसा परीक्षण किसे पता लगाने के लिए किया जाता है? तो एलिसा परीक्षण जो आपका एड्स रोग के लिए पता लगाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी जो है किसे कहा जाता है? कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था का जो शिल्पी कहा जाता है भीमराव, भीमराव मेहता को कहा जाता है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी जो है Bhim R B R Mehta, Bhimrao Mehta को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि घाटे की वित्त व्यवस्था जो है किसका साधन है? घाटे की जो वित्त व्यवस्था किसका साधन है? तो घाटे की वित्त व्यवस्था जो है राजकोषीय नीति का क्या है? एक साधन है। घाटे की वित्त व्यवस्था जो है राजकोषीय नीति का एक साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में कौन जो है मुगल शासक जो है, निम्नलिखित में कौन मुगल शासक पंद्रह वर्षों तक निर्वासन रहा था? निम्नलिखित में कौन मुगल शासक जो है पंद्रह वर्षों तक निर्वासन में रहा था? तो आपको जो हुमायूं मुगल शासक था वो पंद्रह वर्षों तक कहाँ पे रहा था? निर्वासन में रहा था। तो आपका ऑप्शन हुमायूं जो है पंद्रह वर्षों तक निर्वासन में रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि गुलबर्गा एक जमाने में किस राज्य की राजधानी थी? गुलबर्गा जो अभी है एक जमाने में किस राज्य की राजधानी हुआ करती थी? तो गुलबर्गा जो है बहमनी राज्य की राजधानी हुआ करती थी। तो आपका ऑप्शन सी जो है बहमनी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अलबरूनी ने किसके राज्यकाल का वर्णन किया है? अलबरूनी ने किसके राज्यकाल का वर्णन किया है? तो अलबरूनी ने मोहम्मद गजनबी के राज्यकाल का वर्णन किया है। अलबरूनी ने किनके राज्यकाल का वर्णन किया है? तो महमूद गजनबी का वर्णन किया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि गुरु तेग बहादुर की मृत्यु किसने दिया था? तो गुरु तेग बहादुर जो सिखों के नौवें गुरु थे, उसे दोस्तों इस्लाम अगर इस्लाम स्वीकार गुरु तेग बहादुर ने नहीं किए थे, इसीलिए इसको औरंगजेब ने क्या किया था? गुरुद्वारा के निकट ही इसको मरवा दिया था। गुरु तेग बहादुर सिखों के नौवें गुरु थे और औरंगजेब ने इसको मृत्युदंड दिया था। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि टीपू सुल्तान की मृत्यु जो है सत्रह सौ निन्यानवे में किस युद्ध के दौरान हुई थी? तो दोस्तों चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में होता है। उसी समय जो है टीपू सुल्तान जो कि हैदर अली का पुत्र था उसकी जो है मृत्यु हो जाती है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में, मैसूर युद्ध के समय। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि मौर्य काल में भारत का किन दो देशों से, मौर्य काल में भारत का किन देशों से अधिक जो है व्यापारिक संबंध था? कि मौर्य काल में भारत का किन दो, किन देशों से जो है व्यापारिक संबंध था? तो, तो आपका चीन है, मध्य एशिया है, बर्मा, दक्षिणी एशिया और कुछ पश्चिमी देशों के साथ जो है मौर्य काल में भारत का विदेशी जो व्यापारिक जो संबंध था बहुत अच्छा था। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना जो है कहाँ हुई थी? वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना आपका दिल्ली में हुआ था। वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में किस, निम्नलिखित में से किस महासागर का सबसे गहरा बिंदु जावा गर्त है? निम्नलिखित में जो है किस महासागर का सबसे जो गहरा बिंदु है आपका जावा गर्त है। तो दोस्तों हिंद महासागर का जो सबसे गहरा बिंदु है उसे, उसे जावा गर्त के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि महात्मा गांधी ने सर्वोदय की जो मान्यता है किस पुस्तक से ग्रहण की है? महात्मा गांधी ने सर्वोदय की जो मान्यता है किस पुस्तक से ग्रहण किया है? Unto this last, unto, unto this, unto this last पुस्तक से जो है महात्मा गांधी ने सर्वोदय की मान्यता प्राप्त की है, अनटू दिस लास्ट पुस्तक से। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत का पहला दैनिक हिंदी समाचार पत्र कौन था? कि भारत का पहला, सॉरी दोस्तों, बिहार का पहला दैनिक हिंदी जो समाचार पत्र था सर्वहितैषी था। क्या था? सर्वहितैषी आपका जो है बिहार का पहला दैनिक हिंदी समाचार पत्र था। कौन सा? सर्वहितैषी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि सूची वन को सूची टू से मिलाइए, तो आपका कह रहा है कि मेरे सिर पर पड़ी एक लाठी ब्रिटिश साम्राज्य के, ब्रिटिश साम्राज्य के कफन में किल सिद्ध होगी, यह किसका कथन है? तो दोस्तों यह लाला लाजपत राय का कथन है। और दूसरा जो है हमें घुटने टेक कर रोटी मांगी किंतु उत्तर में हमें पत्थर मिले, ये दोस्तों आपका महात्मा गांधी ने कहा था कि हमने जो है घुटने टेक कर रोटी मांगी लेकिन हमें उसके बदले में पत्थर मिले, जबकि सतत जागरूकता ही स्वाधीनता का मूल्य है, ये जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि सतत जागरूकता ही स्वाधीनता का मूल्य है, ये जवाहरलाल नेहरू का कथन है। और इनकलाब जिंदाबाद जो है भगत सिंह ने कहा था। फिर से दोस्तों एक बार रिकॉल करते हैं कि मेरे शरीर पर पड़ी एक लाठी जो है ब्रिटिश साम्राज्य के कफन में किल सिद्ध होगी, यह लाला लाजपत राय का कथन है। और हमने घुटने टेक कर रोटी मांगी बदले में हमें पत्थर मिले, ये महात्मा गांधी जी ने लिखा है। और सतत जो है जागरूकता ही स्वाधीनता का मूल्य है, ये जवाहरलाल नेहरू का कथन है। और इनकलाब जिंदाबाद भगत सिंह का नारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि 1940 के 1940 के व्यक्तिगत 1940 के व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन में दूसरा जो सत्याग्रही चुना गया था वो आपका जवाहरलाल नेहरू था। 1940 में जो व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन में दूसरा जो सत्याग्रही था वो आपका जवाहरलाल नेहरू था। दूसरा सत्याग्रही कौन था? सत्याग्रही कौन था? जवाहरलाल नेहरू, जबकि पहला जो था आपका महात्मा गांधी था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि लोकमान्य तिलक किस विचारधारा के पोषक थे? आपका जो लोकमान्य तिलक थे किस विचारधारा के पोषक थे? तो दो, दोस्तों उग्र विचारधारा के पोषक जो है लोकमान्य बाल गंगाधर जो तिलक थे उग्र विचारधारा यानी कि गरम दल के नेता थे, उग्र विचारधारा के नेता थे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी। अगला जो क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ तेईस में चितरंजन दास और पंडित मोतीलाल नेहरू ने जिस स्वराज दल का निर्माण किया उसका जो मुख्य कार्यक्रम था वो क्या था? कि उन्नीस सौ तेईस में चितरंजन दास और पंडित मोतीलाल नेहरू ने जिस स्वराज दल का निर्माण किया उसका मुख्य कार्यक्रम था कि चुनाव जीतकर विधानमंडलों में जाकर सरकार का क्या करना, विरोध करना। उस, उसका जो मुख्य कार्यक्रम था कि चुनाव जीतना और विधानमंडलों में जाकर क्या करना, विधानमंडलों में जाकर सरकार का विरोध करना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि भारत के उत्तरी मैदान में, भारत के उत्तरी मैदान पूरी तरह से किस मिट्टी से निर्मित है? भारत का जो उत्तरी मैदान है किस मिट्टी से निर्मित है? तो जलोढ़ मिट्टी से निर्मित है। भारत का जो उत्तरी मैदान है पूरी तरह से किस मिट्टी से निर्मित है? जलोढ़ मिट्टी से निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मूल अधिकारों की रक्षा के लिए लेखा जारी करने का अधिकार है? कि सर्वोच्च न्यायालय को, सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के किस आर्टिकल के अंतर्गत मूल अधिकारों की रक्षा के लिए रिट जारी करने का अधिकार है? तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत जो है, अनुच्छेद बत्तीस के तहत जो है सर्वोच्च न्यायालय को अधिकारों की रक्षा के लिए रिट जारी करने का अधिकार है। तो दोस्तों आपका जो मूल अधिकार है संविधान में 12 से लेकर भाग तीन में, भाग तीन में 12 से लेकर 35 तक जो है आपका मूल अधिकार है और रिट जारी करने का अधिकार जो आपका अनुच्छेद 32 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? अध्यादेश जारी करने का, अध्यादेश जारी करने का अधिकार जो है राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है? तो अध्यादेश जारी करने का अधिकार जो है राष्ट्रपति का विधायी अधिकार है। कौन सा अधिकार है? विधायी अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि लोकसभा जो है राज्यसभा में, राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में कुछ मामले में कम अधिकार है। इस संबंध में निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है सही नहीं है? कि राज्यसभा को लोकसभा की तुलना में कुछ मामले में कम अधिकार है। इस संबंध में जो है निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? कि संवैधानिक, संवैधानिक संशोधन संबंधी प्रस्ताव लोकसभा में रखा जाएगा और वहां स्वीकार होने पर राज्यसभा में रखा जाएगा, ये कथन आपका बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों ऑप्शन जो सही नहीं है पहला ही सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि राज्य के राज्यपाल की क्या स्थिति होती है? कि राज्य के राज्यपाल की क्या स्थिति होती है? कि राज्य के राज्यपाल की राज्य के राज्यपाल की स्थिति होती है कि वह जो है राज्य की कार्यकारिणी का क्या होता है, अध्यक्ष होता है। राज्य के राज्यपाल की स्थिति होता है कि वह राज्य के राज कार्यकारिणी की क्या होता है, अध्यक्ष होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारत के शासन को संसदीय कहा जाता है क्यों? कि भारत के शासन को संसदीय कहा जाता है क्यों? क्योंकि कार्यकारिणी व्यवस्था के प्रति जो है क्या होते हैं, वो उत्तरदायी होते हैं, इसीलिए भारत के शासन को संसदीय कहा जाता है, क्योंकि कार्यकारिणी जो होता है व्यवस्था के प्रति क्या होता है, उत्तरदायी होता है। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में कौन जो है, निम्नलिखित में कौन से प्रकार के प्राधिकार जो है भारत के राष्ट्रपति के पास है? निम्नलिखित में कौन से प्रकार के प्राधिकार जो है भारत के राष्ट्रपति के पास है? तो आपका औपचारिक और कानूनी, संवैधानिक और नामपत्र जो है, नामपत्र जो है आपका अधिकार जो है भारत के राष्ट्रपति के पास है। औपचारिक और कानूनी, संवैधानिक और नामपत्र जो अधिकार है भारत के राष्ट्रपति के पास है। तो आपका ऑप्शन दो और चार जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि समवर्ती सूची के विषयों पर, समवर्ती सूची के विषयों पर केंद्र व राज्य दोनों ही कानून बना सकता है, परंतु दोनों में विरोध की स्थिति में केंद्र का कानून जो है आपका मान्य होगा। समवर्ती सूची के विषयों पर केंद्र व राज्य दोनों ही कानून बना सकता है, लेकिन अगर दोनों में किसी तरह का विवाद हो जाए तो केंद्र का कानून क्या हो जाएगा, मान्य हो जाएगा और राज्य का कानून मान्य नहीं होगा। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि उत्तर पूर्वी मानसून से, उत्तर पूर्वी मानसून से सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला आपका जो राज्य है कौन सा है? कि उत्तर पूर्वी मानसून से सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य आपका तमिलनाडु है। उत्तर पूर्वी मानसून से सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला राज्य आपका कौन सा है? तमिलनाडु है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भूटान की, भूटान की आधिकारिक जो भाषा है वो आपका कौन सी भाषा है? भूटान की आधिकारिक भाषा जो है जोंगखा है। कौन सा है? जोंग, जोंगखा जो है भूटान की आधिकारिक भाषा है। भूटान की आधिकारिक भाषा क्या है? जोंगखा जो है भूटान की आधिकारिक भाषा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? निम्नलिखित में किसको पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है? तो दोस्तों बैकाल झील को पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है। बैकरिया, बाइकरी, बैकाल झील को पर्ल ऑफ साइबेरिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सीढ़ीदार खेती अधिक होती है किस क्षेत्र में? तो सीढ़ीदार जो खेती होती है वो पर्वतीय क्षेत्र में सबसे अधिक होती है। सीढ़ीदार खेती जो होती है पर्वतीय क्षेत्र में सबसे अधिक होती है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि राष्ट्रीय विकास परिषद का जो गठन हुआ था कब किया गया था? कि राष्ट्रीय, राष्ट्रीय जो है विकास परिषद का गठन जो है अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारत में जो है प्रगतिशील कर, भारत में प्रगतिशील कर प्रणाली का सर्वोत्तम जो उदाहरण है वो क्या है? कि भारत में अगर प्रगतिशील कर जो है प्रणाली का सर्वोत्तम जो उदाहरण है वो आपका क्या है? वो आपका आयकर है। कि भारत में जो प्रगतिशील कर प्रणाली का जो सर्वोत्तम उदाहरण है वो आपका आयकर है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि परिवर्तन, परिवर्तनशील आरक्षित अनुपात यानी कि वेरिएबल रिजर्व रेशियो और खुला बाजार कार्यवाही किसके साधन है? तो परिवर्तन आरक्षित अनुपात, परिवर्तनशील आरक्षित अनुपात और खुला बाजार कार्यवाही जो है किसके साधन है? तो मौद्रिक नीति का क्या है वो साधन है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अगस्त 2023 में इसरो ने किस सैटेलाइट बस प्रौद्योगिकी को निजी उद्योग को जो है हस्तांतरित किया है? कि अगस्त 2023 में इसरो ने किस सैटेलाइट बस प्रौद्योगिकी को निजी उद्योग में हस्तांतरित किया गया? तो I am S one जो है इसरो ने इस सैटेलाइट को बस प्रौद्योगिकी को निजी उद्योग में क्या कर दिया है, हस्तांतरित कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि जु-, जुलाई 2023 में योनेक्स कनाडा ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब लक्ष्य सेन ने किस खिलाड़ी को हराकर जीता है? तो ली शिफेंग चीन को हराकर भारत ने जो है एकल, एकल जो कना-, कनाडा दोस्तों कनाडा में जो है पुरुष एकल का जो खिताब किस खिलाड़ी ने हराकर जीता है? ली शिफेंग को जीता कर ली शिफेंग चीन को हराकर जो है जीता है। किसने? यो, योनेक्स ने। भारत योनेक्स कनाडा ओपन ने पुरुष एकल खिताब लक्ष्य सेन ने जो है किस खिलाड़ी को जीता है? तो ली शाफेन, ली शिफेंग चीन को हराकर लक्ष्य सेन ने जो है ओपन, ओपन जो है एकल खिताब जीता है। तो आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली भारतीय मूल की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस की जीवनी के बारे में कमला हैरिस फेनोमेनल वुमन नामक पुस्तक किनके द्वारा जो है लिखा गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली भारतीय मूल की उपराष्ट्रपति जो कमला हैरिस की जीवनी है उसके बारे में कमला हैरिस फेनोमे, फेनोमेनल वुमन नामक पुस्तक किन, किनके द्वारा लिखा गया है? तो चिदानंद राजघट्टा के द्वारा। आपका ऑप्शन जो है चिदानंद राजघट्टा के द्वारा लिखा गया है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि जून 2023 में भारत सरकार द्वारा मणिपुर हिंसा की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक जांच कमेटी का गठन किया गया था? कि जून 2023 में भारत सरकार द्वारा मणिपुर में जो हिंसा हुआ था उनकी जांच के लिए किनकी अध्यक्षता में एक जांच कमेटी का गठन किया गया था? तो अजय लंबा के अध्यक्ष में एक जांच कमेटी का गठन किया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि चीन के चीन के हांगझोउ में एशियाई खेल 2023 के उद्घाटन समारोह के दौरान किसे भारतीय दल का नेतृत्वकर्ता के रूप में ध्वजवाहक के लिए चुना गया है? चीन के झांगझोउ में एशियाई खेल 2023 के उद्घाटन समारोह के दौरान किसे भारतीय दल का नेतृत्वकर्ता के रूप में ध्वजवाहक के लिए चुना गया है? तो हर हरमनप्रीत सिंह को और लवलीना लवलीना बोरगोहेन को चुना गया, ए और बी दोनों को। तो आपका ऑप्शन सी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि ट्रेडमिल टेस्ट जो है कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? आपका जो है ट्रेडमिल टेस्ट जो है कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो ट्रेडमिल टेस्ट जो है आपका हार्ट चिकित्सा से संबंधित है, हृदय के रोग से संबंधित है क्या ट्रेडमिल टेस्ट? तो आपका ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है।
अगला जो क्वेश्चन है कि कृषि और खाद्य उत्पादन के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए 2023 का प्रतिष्ठित बोरलॉग फील्ड अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? कृषि और खाद्य उत्पादन के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए 2023 का जो प्रतिष्ठित बोरलॉग फील्ड अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो स्वाति नायक, स्वाति नायक को जो है, स्वाति नायक को कृषि और खाद्य के क्षेत्र में बोरलॉग फील्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया। किसको? स्वाति नायक को। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि यदि किसी पिंड का संवेग जो है एन गुना कर दिया तो उनकी गतिज ऊर्जा जो हो जाएगा एन स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि उसके वर्ग हो जाएगा, उनका वर्ग गुना हो जाएगा। तो दोस्तों यदि किसी पिंड का संवेग, यदि किसी वस्तु का, यदि किसी पिंड के अगर संवेग एन गुना कर दिया तो उनकी गतिज ऊर्जा हो जाएगा एन स्क्वायर गुना हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि एक कॉम्पैक्ट डिस्क, एक कॉम्पैक्ट एक कॉम्पैक्ट डिस्क किस प्रकार की डाटा जो है भंडारण पद्धति होती है? एक कॉम्पैक्ट जो, एक कॉम्पैक्ट डिस्क जो होती है सीडी किस प्रकार की डाटा जो है भंडारण पद्धति होती है? तो ऑप्टिकल होती है। कैसी होती है? सीडी में किस प्रकार की डाटा भंडारित होती है? तो ऑप्टिकल डाटा जो है भंडारित होती है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि उदासीन परमाणु में कौन से कण होते हैं? तो उदासीन परमाणु में आपका इलेक्ट्रॉन और परमाणु, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। उदासीन परमाणु में कौन कौन से कण होते हैं? तो दोस्तों आपका इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि जीवन रक्षक हार्मोन जो है किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? जीवन रक्षक हार्मोन जो है किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो जीवन रक्षक जो है आपका एड्रिनल ग्रंथि से स्रावित होती है। जीवन रक्षक हार्मोन जो है किस ग्रंथि से स्रावित होती है? तो एड्रिनल ग्रंथि से स्रावित होती है। अगला जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा भाग जो है मानव की कंकालीय संरचना से संबंधित है? निम्नलिखित में कौन सा भाग जो है मानव की कंकालीय संरचना से संबंधित है? तो दोस्तों आपका जो जांघ की हड्डी जिसे हम फीमर कहते हैं, जांघ की जो सबसे बड़ी लंबी हड्डी है, शरीर की सबसे बड़ी जांघ की हड्डी होती है जो 48 सेंटीमीटर की होती है, वो कंकालीय संरचना से संबंधित है। तो आपका ऑप्शन जांघ की हड्डी जो फीमर भी ऑप्शन में आपका रह सकता है, तो ये जो है कंकालीय संरचना से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि यदि व्यक्ति का भार लिफ्ट में अपने भार का दोगुना होता है तो इस दशा में उसका त्वरण जो है क्या होगा? यदि व्यक्ति का भार अगर लिफ्ट में अपने भार का क्या होता है, दोगुना होता है, तो इस दशा में उसका त्वरण जो है जी ऊर्ध्वाधर, जी गुरुत्वीय त्वरण से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर वो व्यक्ति जा रहा होगा। यदि व्यक्ति का अगर अगर लिफ्ट में अपने भार का दोगुना होता है तो इस दशा में जो उसका त्वरण होता है जी गुरुत्वीय त्वरण से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर वह जा रहा होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते कि मानव शरीर विज्ञान के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा लोब जो है मुख्य रूप से दृश्य सूचना से संबंधित है? कि मानव शरीर विज्ञान के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा लोब जो है मुख्य रूप से दृश्य सूचना से संबंधित है? तो ऑक्सीपिटल लोब जो है वो दृश्य पीटल सूचना से संबंधित है। तो आपका ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। अगला जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में क्या जो है एक गुण सूत्र संबंधी जो है विकार है? निम्नलिखित में क्या एक गुण सूत्र संबंधी जो है विकार है? तो आपका डाउन सिंड्रोम जो है वो क्या है गुण सूत्र जो है संबंधी विकार है। तो आपका ऑप्शन डी जो है करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं, पराबैंगनी जो किरण होता है, पराबैंगनी किरण के हमारे जो है क्या हानि पड़ता है हमारे शरीरों पर? तो पराबैंगनी किरण विकिरण के जो दुष्प्रभाव है वो आपका मनुष्य के रोग को प्रतिरोधी क्षमता का क्या कर देता है, नष्ट कर देता है, मोतियाबिंद हो जाता है, चमड़ी का कैंसर हो जाता है, सेबाल उत्पादन को छः बटे बारह भाग कम कर देता तो देता है। तो आपका ऑप्शन जो है डी जो है इनमें से सभी जो है पराबैंगनी विकिरण के दुष्प्रभाव है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि एक स्थलीय पारिस्थितिकी प्रणाली, एक स्थलीय पारिस्थितिकी प्रणाली में हरे पौधे अपनी पत्तियों पर पड़ने वाले सूर्य के प्रकाश की लगभग लगभग एक ही प्रतिशत ऊर्जा क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं। कितना प्रतिशत ऊर्जा ग्रहण करते हैं? एक ही प्रतिशत ग्रहण करते हैं और इसे खाद्य ऊर्जा में क्या कर देता है, परिवर्तित कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि एक सामान्य वृत्तिगत, एक समान वृत्तीय गति में क्या होता है? कि एक समान वृत्तीय गति में चाल, अचर एवं वेग भी क्या होते हैं, चार चार चर होते हैं। एक समान वृत्तीय गति में चाल, अचर एवं वेग जो होते हैं वो चर होते हैं। तो आपका ऑप्शन डी जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, किसी द्रव को वाष्प में परिवर्तित कर दूसरे स्थान पर भेजने व फिर उसे ठंडा कर द्रव में परिणत करने की प्रक्रिया जो है क्या कहलाती है? कि किसी द्रव को, किसी द्रव को वाष्प में परिवर्तित कर दूसरे स्थान पर भेजने फिर उसे ठंडा कर द्रव में परिवर्तित कर लेने की प्रक्रिया जो है आश्वासन कहलाती है। किसी द्रव को वाष्प में परिवर्तित कर दूसरे स्थान पर भेजने फिर उसे ठंडा कर द्रव में परिवर्तित कर लेने की प्रक्रिया जो है आपका आश्वासन कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि नमक आपका मिश्रित कपूर को शुद्ध किया जा सकता है। आपका जो नमक है मिश्रित कपूर को किस विधि द्वारा शुद्ध किया जाता है? तो ऊर्ध्वपातन विधि द्वारा नमक मिश्रित कपूर को शुद्ध किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि केचुए का मुख्य विसर्जित पदार्थ जो नेफ्रेडिया द्वारा छोड़ा जाता है वो क्या होता है? कि केचुए का मुख्य विसर्जित पदार्थ जो नेफ्रेडिया द्वारा छोड़ा जाता है उसे हम यूरिया कहते हैं। कि केचुए का मुख्य विसर्जित पदार्थ जो नेफ्रेडिया द्वारा छोड़ा जाता है उसे हम यूरिया कहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि कोरल बनाने का मुख्य संबंध किससे है? कोरल बनाने का मुख्य संबंध जो है आपका एंथोजोआ से है। कोरल बनाने का जो मुख्य संबंध है एंथोजोआ से है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार के विजेता जो है कौन है? कि रसायन विज्ञान में प्रथम नोबेल पुरस्कार जो है जेकोबस हेनरिकस वेटहॉफ्ट है। जेकोबस हेनरिकस वेटहॉफ्ट जो है वो रसायन विज्ञान में प्रथम, रसायन विज्ञान में प्रथम जो नोबेल पुरस्कार है जेकोबस हेनरिकस वेटहॉफ्ट, आपका ऑप्शन जो है डी जो है बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में सुमेलित कीजिए। तो आपका गोबर गैस जो मीथेन गैस को कहते हैं, मीथेन गैस को गोबर गैस भी कहते हैं। और काल गैस जो है coal gas H two C H four plus hydrogen methane और कार्बन मोनोऑक्साइड को कोल गैस कहते हैं, कोल गैस कहते हैं। और प्रोड्यूसर जो गैस आपका है, प्रोड्यूसर गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन के संयोग से आपका जो बनता है उसे कोल गैस कहते हैं। वाटर गैस कार्बन मोनोडाइऑक्साइड और जल के मिश्रण को वाटर गैस कहते हैं। फिर से दोस्तों गोबर गैस मीथेन को कहते हैं। कोल गैस जो होता है हाइड्रोजन, मीथेन और कार्बन मोनोऑक्साइड को कोल गैस कहते हैं। और आपका जो प्रोड्यूसर गैस है, producer gas CO, carbon monoxide और नाइट्रोजन को प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। वाटर गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के गैस के संयोग को वाटर गैस कहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि मृत्युपरांत मृत्युपरांत शरीर की जांच अथवा पोस्टमार्टम को क्या कहते हैं। मृत्युपरांत शरीर की जब कोई व्यक्ति मृत्यु हो जाती है किसी कारण से, तो जब उसका पोस्टमार्टम होता है तो उस पोस्टमार्टम को क्या कहते हैं? तो ऑटोप्सी कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? ऑटोप्सी कहते हैं। पोस्टमार्टम को ऑटोप्सी के नाम से जाना जाता है। अगला जो क्वेश्चन है कि मानव शरीर में भोजन के पाचन के संदर्भ में लाइपेज का जो स्राव होता है वो कहाँ पे होता है? तो दोस्तों लाइपेज का स्राव जो होता है वो आमाशय यानी कि पेट में होता है। मानव शरीर में पाचन के संदर्भ में लाइपेज का जो स्राव होता है वो आपका आमाशय में होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सूर्य की हानिकारक किरणों से आंखों की रक्षा के लिए धूप के चश्मे में प्रयुक्त कांच में किसका मिश्रण होता है? तो सूर्य की हानिकारक किरणों से आंखों की रक्षा के लिए धूप के चश्मे में जो प्रयुक्त कांच में मिश्रण होता है फेरक ऑक्साइड का मिश्रण होता है। तो आपका ऑप्शन सी जो है करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्लवमान मीन प्लव प्लवमान जीन जो है जंपिंग जीन्स जो है किस सिद्धांत यानी कि सिद्धांत का प्रतिपादन जो है प्लम प्लवमान जीन का सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया था? कि प्लवमान जीन के सिद्धांत का प्रतिपादन बारबरा बारबरा में मैकलिंटोक ने किया था। प्लवमान जीन के सिद्धांत का प्रतिपादक जो किया था बारबरा मैकलिंटोक ने किया था। तो आपका ऑप्शन सी जो है करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि मक्खन व कोलाइड है जिसमें क्या है कि मक्खन व कोलाइड है जिसमें कि आपका वसा में जल क्या होते हैं परिक्षिप्त होते हैं। मक्खन व कोलाइड विलयन है, मक्खन व कोलाइड है जिसमें कि वसा में क्या होता है जल परिक्षेपित होते हैं। अगले जो अगला जो क्वेश्चन है कि आदर्श गैस, आदर्श गैस का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो क्या है? तो आदर्श गैस का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है one S two, two S two, two P six जो है आपका आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है। तो आपका ऑप्शन जो है ए जो है बिल्कुल करेक्ट है। तो दोस्तों बिहार एसएससी का ग्यारहवें प्रैक्टिस सेट का जो है जीके जीएस का वीडियो जो है समाप्त होता है। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो सेशन को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।